अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और आप सबके लिए दुआ करती हूँ। तो आज हम बनाने जा रहे हैं ये मटन बिरयानी के लिए सामान रखा हुआ है और जिसके लिए मैंने ये मटन लिया है, थोड़ा सा चिकना गोश्त लिया है मैंने। और आज हम बनाएँगे रेस्टोरेंट वाला खाना बिल्कुल घर में, क्योंकि आज हम जाने वाले थे बाहर खाना खाने के लिए, लेकिन किसी वजह से वो कैंसिल हो गया तो मुझे स्पेशल खाना घर में ही बनाना पड़ा। तो इसलिए ये बिरयानी है, हम कोरमा भी बनाएँगे। तो ये चावल ले लिया है, जिसे ये साढ़े सात सौ ग्राम हमारा मटन है और साढ़े सात सौ ग्राम ही चावल है। और ये प्याज को भी मैंने स्लाइस में काट लिया है और इन सबको अच्छे से धो कर मैंने मटन को साफ़ कर लिया है। तो अब चढ़ा देंगे एक कुकर और उसमें डाल देंगे थोड़ा सा तेल और उसके बाद में तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो उसमें डाल देंगे प्याज और प्याज को हमें अच्छे से लाइट ब्राउन कर लेना है। तो मैं बता रही थी कि हमें जाना है, जाना था बाहर और हम जा नहीं सके तो इसलिए घर में ही खाना बन रहा है। तो ये देखिए ये है चावल जिसे मैंने एक घंटे के लिए भिगो दिया है। इतनी देर पहले भिगोना है कि हमारा एक घंटे चावल भीग जाए। तो अब ये हमारा मटन का पानी भी अच्छे से छन गया है, निकल गया है। तो अब हम इस बर्तन में निकाल लिया है और ये देखिए प्याज हमारा लाइट ब्राउन एकदम हो गया है जैसा हमें चाहिए। तो अब इसमें से थोड़ा सा प्याज हम निकाल लेंगे, करीब आधा निकाल लेंगे और इसे निकाल कर हम अलग रख देंगे। और बाकी बचे हुए प्याज में हम ये मटन डालकर इसे अच्छे से इसकी भुनाई करेंगे। कम से कम पाँच मिनट तक हमें इसे मटन को इसमें अच्छे से तल लेना है ताकि मटन हमारा अच्छे से फ्राई हो जाए। जितना ही अच्छा हम भुनाई करते हैं उतनी ही अच्छी हमारी डिश तैयार होती है। तो ये मटन को हम अच्छे से भून लेंगे। और ये जो प्याज हमने निकाल के रखा था इसे भी हम अच्छे से प्लेट में फैला देंगे ताकि ये ठंडा हो जाए। और मटन को हमें तेज़ आंच पर अच्छे से भूनना है, फ्राई करना है। तो मटन हमारा फ्राई हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे भी हम अच्छे से भून लेंगे कम से कम पाँच से सात मिनट तक।
ये देखिए, मटन हमारा अच्छे से भुन गया है। अब हम इसमें कुछ थोड़े से मसाले डालने हैं। थोड़ा सा हल्दी पाउडर है, थोड़ा सा कुटा हुआ मिर्च है, ये एक चम्मच भर के काले मिर्च का पाउडर है और ये एक चम्मच नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालिए और इसे भी अच्छे से हम भून लेंगे दो तीन मिनट। और अब इसमें डाल देंगे हम थोड़ा सा पानी। मटन ये हमारा अच्छे से भुन गया है। और अब इसमें डाल देंगे हम पानी। इतना पानी डालना है कि मटन हमारा अच्छे से गल जाए। और इसे ढक्कन लगा देंगे और गलने तक की हम इसे पका लेंगे। और अब इसमें कुछ खड़े मसाले भी डालने को थे, जिसमें ये हमने डाली है दालचीनी का टुकड़ा, दो तेज़ पत्ते डाल दिए हैं। ये एक छोटी सी इलायची, बड़ी इलायची डाल दी है, काली इलायची कहते हैं जिसे। और ये डाल दी है चार पाँच लौंग। और इन्हें डालने के बाद हम ढक्कन लगा देंगे और मटन को गलने तक पका लेंगे। जो प्याज हमने पीस के रखा था, अब उसे हम एक जार में डालेंगे और इसके साथ में हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर। ये हमारा होममेड गरम मसाला है। इसकी रेसिपी हमारे चैनल पर है, आप वहाँ से देख सकते हैं। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही खुशबूदार मसाला ये बनकर तैयार होगा जब हम इसे डालेंगे बिरयानी में। ऊपर से जब इसमें मटन में डालेंगे तो बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। इसमें पानी नहीं डालना है, इसी तरह इसे पीसना है। ये हमने कुकर को खोल कर देखा है और ये देखिए मटन हमारा जैसा हमें चाहिए वैसा गल गया है। ये देखिए, और अब हम इसे अच्छे से भुनाई कर लेंगे कि इसका तेल अलग हो जाए और मसाला अलग हो जाए। और ये जो हमने प्याज वाला पेस्ट पीस कर रखा है तो हम इसे भी इसी में डाल देंगे। अब इस समय पर जब यहाँ पर इसे डालते हैं तो इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू आती है, जिससे बिरयानी हमारी बहुत ही टेस्टी बनती है। इसमें डाल देंगे थोड़ी सी खड़ी लाल मिर्च सूखी और दो तीन हरी मिर्च। मिर्च हमने पहले भी डाली है, इसलिए मिर्च को ध्यान से डालना है ताकि थोड़ी सी सूखी डालें, खड़ी हुई और थोड़ी सी कुटी हुई डालें। हमने लाल लाल मिर्च पिसी हुई नहीं डाली है क्योंकि हमें ज़्यादा रेड कलर नहीं चाहिए।
तो अब हम जब तक कि ये मसाला, ये हमारा मटन भुन रहा है, हम अपने कोरमे की तैयारी कर लेते हैं। तो कोरमा बनाने के लिए हमने एक गुनगुना पानी लिया है गरम, जिसमें ये थोड़े से काजू और थोड़ी सी ये नारियल, हमारे पास लच्छे वाला है, आपके पास अगर गोले वाला हो तो आप वो भी काट कर पतला पतला इसमें भिगो सकते हैं। तो हमें इसे भिगो कर रखना है ताकि ये अच्छे से फूल जाए और इसका एक स्मूथ पेस्ट बने। और ये हमने लिया है आधा किलो मटन और ये बढ़िया से पीसेस इसमें ना छोटे और ना बड़े हमने कटवाए हैं। ये देखिए बहुत बढ़िया से पीस इसमें कटे हुए हैं, बस इसी तरह का हमें चाहिए था। तो ये मटन आधा किलो है और ये हमने प्याज को काट के रख लिया है। अब ये हमारा भुन गया है बिल्कुल, ये देखिए तेल और मसाला इस, इसके ऊपर तेल ऊपर आ गया है और मसाले से तेल छूट गया है। बिल्कुल बढ़िया जैसा हमें चाहिए वैसे ही तैयार है। अब हम इसे एक दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे क्योंकि हम इसी में अपने कोरमे, कोरमा बनाएँगे। तो जो इसमें मसाला कुकर में हमारे लगा रह जाएगा वो सब हमारा यूज़ हो जाएगा और दूसरा बर्तन भी हमें कुकर गंदा नहीं करना पड़ेगा। तो अब इसमें तो बना नहीं सकते तो कढ़ाई में हमें आ, मटन को भूनना पड़ेगा। तो कढ़ाई में हमने डाल दिया है तेल और उसमें डाल देंगे ये प्याज। तेल में अच्छे से धुआँ निकल गया है। हम सरसों का तेल यूज़ करते हैं, इसलिए हर तेल को हर बार हमें अच्छे से गर्म करना पड़ता है। तो इसको हमें अच्छे से उसी तरह लाइट ब्राउन करना है जैसे हमने पहले बिरयानी वाले मटन को लाइट ब्राउन किया था मसा प्याज को। तो उसी तरह हमें भी इसे भी लाइट ब्राउन करके और उसी तरह मटन को भूनना है। पहले 10 मिनट 5 मिनट हमें इसे अच्छे से हाई फ्लेम पर भून लेना है और उसके बाद अदरक लहसुन के साथ भी इसे कम से कम पाँच मिनट तक अच्छे से भुनाई कर लेनी है। तो ये पाँच सात मिनट तक हमारा फुल फ्लेम पर ये भुन गया है। अब इसमें अदरक लहसुन डाल दिया है और अब इसे भी अच्छे से भून लेंगे पाँच मिनट तक। और इसके बाद में इसमें डाल देंगे मसाले। ये हल्दी पाउडर डाला आधा चम्मच, दो चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे, एक चम्मच इसमें लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे और ये आधा चम्मच इसमें ज़ीरा पाउडर, भुने हुए ज़ीरे का पाउडर है ये, इसे डाल देंगे और इसे अच्छे से मिला देंगे हम। और अच्छे से मिलाने के बाद इसमें ये दो तीन से चार लौंग डाल देंगे, एक दालचीनी का टुकड़ा और इसमें डाल देंगे दो से तीन तेज़ पत्ते के टुकड़े।
और अब इसमें पानी डालकर इसे अच्छे से चला देंगे ताकि सब तरफ़ से मसाला हमारा एक जगह पर हो जाए। और अब हम उसी कुकर में इसे ट्रांसफ़र कर देंगे। और इस कढ़ाई को धोकर इसका पानी भी उसी में डाल देंगे। और क्योंकि हमें अभी कुकर को, कुकर में मटन को गलाना भी है, इसमें थोड़ा सा हमने नमक डाल दिया है और बचा हुआ जो पानी था, कढ़ाई में जो मसाला लगा था, उसे भी धोकर हमने इसमें डाल दिया है। और इतना पानी डालना है कि मटन हमारे अच्छे से गल जाए। और इसे भी ढक्कन लगाकर हम मटन को गला लेंगे। अब जिस जार में हमने प्याज पीसा था, उसी जार में, उसी जार को यूज़ कर लेंगे और उसी में हम ये अपना काजू और ये जो नारियल का लच्छा हमने डाला है, इसको हम इसी में पीस लेंगे। एकदम फाइन और स्मूथ पेस्ट बनाना है, बिल्कुल भी दरदरा नहीं होना चाहिए। ये देखिए, बढ़िया सा फाइन और स्मूथ पेस्ट बन गया है। हमने इसे भिगो कर रखा था, इसीलिए ये गर्म पानी में भिगोया भिगोया था, इसीलिए ये इतना अच्छा बना है। ये देखिए, कुकर खोलकर हमने देखा है, मटन हमारा अभी थोड़ा सा इसमें कसर है और अब हम इसे अच्छे से भून लेते हैं और ये जो काजू वाला पेस्ट हमने पीस कर रखा है, ये हम इसी में डाल देंगे। जितना थिक आपको रखना है कोरमे का आपको कोरमे का ग्रेवी जितनी भी थिक रखनी है, गाढ़ी रखनी है, पतली रखनी है, उस हिसाब से डालें। हम इसमें चार चम्मच, हमने इसमें तीन से चार चम्मच डाले हैं। और बचे हुए इस काजू के पेस्ट को डब्बे में करके आप फ्रीज़र में रख दें, दोबारा आप यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद में इसे ढक्कन लगाकर फिर से दो सीटी बजा लेंगे ताकि अभी हमारा मटन ठीक से गला नहीं है और ये को, ये जो हमने पेस्ट डाला है ये भी उसमें अच्छे से पक जाएगा। तो अब हमने चढ़ा दिया है पानी बिरयानी के लिए, उसमें ले लिया है सात से आठ चम्मच। ये जो चम्मच हमने दिखाया था इसी चम्मच से सात से आठ चम्मच हमने नमक लिया है। छः सात आठ लौंग ली है, एक बड़ी इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा और ये एक हमने जावित्री का टुकड़ा लिया है और ये जायफल के दो टुकड़े लिए हैं और ये दो तेज़ पत्ते लिए हैं। इन सबको हम पानी में डाल देंगे। पानी हमारा अच्छे से गर्म हो गया, गर्म हो गया है और खौलने भी लगा है। अब इसमें दो तीन स्लाइस नींबू के और थोड़ा सा हम डाल देंगे तेल। और अब हम इसमें पानी खौलने लगा है, इसमें चावल डाल देंगे। नींबू और तेल डालने से चावल बहुत ही अच्छे खिले खिले बनते हैं और बहुत ही वाइट वाइट बनते हैं। अब हम इसे ढक्कन लगा देंगे ताकि इसमें अच्छे से जल्दी से उबाल आ जाए और ये हमारा उबाल आ गया है और चावल हमारे पकने लगे हैं।
और थोड़ी देर बाद हमने ढक्कन खोलकर देखा है तो ये चावल हमारे जैसे हमें चाहिए थे, वैसे गल भी गए हैं। हमने एक घंटा चावल को भिगोया है, इनका यही है, ये बासमती राइस है, इन्हें एक घंटा है भिगो दें तो ये बहुत अच्छे बनते हैं। और अब हम इन्हें छान लेंगे। सिंक में इस तरह से छान लें तो सिंक में जो गर्म पानी हमें डालना रहता है वो भी काम हो जाता है और हमारा आसानी से छन भी जाता है। बीच में हमने नल को चालू कर दिया है ताकि ज़्यादा गर्म पानी से नीचे कोई नुकसान ना होने पाए पाइप वगैरह में। तो जब थोड़ी देर के बाद आप थोड़ा सा पानी ज़रूर खोल दें ताकि उसके साथ में ठंडा पानी मिक्स होके जाए। तो ये हमारा चावल छन गया है और अब हम इसमें डाल देंगे। ये आधे चावल हमने डाले हैं, पूरे नहीं डालने हैं क्योंकि हम इसमें बीच में मटन की लेयर लगाएँगे। और बीच बीच में जो ये नींबू और ये तेज़पत्ता और ये जो भी हमें मिलता जाएगा वो हम सब हटाते चले जाएँगे। और नीचे एक लेयर बिछाने के बाद अब हम इसमें मटन की लेयर लगा देंगे। बहुत ही बढ़िया बिरयानी बनकर तैयार होगी, बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसी। बाहर नहीं जा पाए तो क्या है, घर में ही अच्छे से खाना अगर बनता है तो बहुत ही टेस्टी होता है। तो ये हमारी एक लेयर लग गई है मटन की और ऊपर से अब हम फिर इसमें चावल की लेयर लगा देंगे। ये इसमें से जो भी हमें तेज़पत्ता वगैरह ये देखिए मिलता जा रहा है, हम इसे हटाते चले जा रहे हैं। और अब हमने थोड़ा सा दूध गर्म किया है और उसमें डाल देंगे ये थोड़ा सा लेमन फ़ूड कलर हमने यूज़ किया है। आप चाहें तो ऑरेंज भी यूज़ कर सकते हैं, आप चाहें तो केसर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये हमने लेमन फ़ूड कलर लिया है और इसे जो है अच्छे से इसमें दूध में हम घोल लेंगे और उसके बाद में इसमें डाल देंगे। कलर डालना ऑप्शनल है, लेकिन डालते हैं तो बिरयानी में बिरयानी बिरयानी जैसी लगती है, वरना तो वो पुलाव लगने लगता है। तो अब ये हमने लिया है केवड़ा और इसे ये इसी इसी के ढक्कन से हमने दो ढक्कन केवड़ा वाटर डाल दिया है। ये इसकी भी खुशबू इसमें बहुत अच्छी लगती है। अगर आपके पास हो तो आप डालिएगा ज़रूर।
और उसके बाद फुल फ्लेम पर इसे हमने कम से कम चार से पाँच मिनट के लिए रख दिया है। और इस जिस पतीले में हमने पानी को छाना था, वो पतीला हम उसी के ऊपर रख देंगे ताकि अंदर भाप बहुत अच्छी बन जाए, स्टीम अच्छी बन जाए। और ये देखिए, यही पहचान है कि हमारी बिरयानी बिल्कुल अच्छे से बन गई है कि जैसे ही ढक्कन हटाएँ, खूब कस के उसमें से धुआँ निकले, बस समझिए कि बिरयानी हमारी एकदम अच्छे से सीज गई है। अब इसी टाइम पर हम यहाँ पर इसमें इसे खोलकर इसमें ऑयल डाल देंगे। आप यहाँ पर कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं, जैसे प्याज जिसमें तला है वो भी डाल सकते हैं, पहले से आपका कोई तला हुआ ऑयल रखा है वो भी डाल सकते हैं, रिफाइंड ऑयल भी डाल सकते हैं, घी डाल सकते हैं, कुछ भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर ये ऑयल डालने से पहले डालते हैं तो अच्छा नहीं रहता है, बिल्कुल बाद में डालें तो सूखी सूखी नहीं लगती है बिरयानी। और ये देखिए हमने कोरमे को भी खोल कर देखा है तो ये अब हमारा अच्छे से मटन गल गया है और अब हमें इसे थोड़ा सा भूनना है और ये एकदम तैयार हो जाएगा। तो इसमें थोड़ा सा हमें ये गाढ़ा लग रहा था कि अभी हमें इसे थोड़ी देर और पकाना है ताकि इसमें जो तेल है वो ऊपर आ जाए। तो अब इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसे अच्छे से ढक देंगे और धीमी आंच में इसे पकने देंगे। तो पाँच मिनट तक हमने इसे धीमी आंच में पकने दिया है और ये देखिए कोरमा हमारा एकदम तैयार है और ये बिरयानी भी हमारी एकदम तैयार हो गई है। आज रेस्टोरेंट वाला खाना बिल्कुल घर में ही तैयार किया है। बहुत ही मेहनत करनी पड़ी मुझे, लेकिन बहुत ही टेस्टी खाना बना था और सबको बहुत अच्छा लगा। अब हम बना लेते हैं रायता। और रायता बनाने के लिए हमने लिया है ये दही। दही को अच्छे से फेंट लेंगे और उसमें डाल देंगे ये हरी मिर्च और लहसुन का पेस्ट। और ये डाल देंगे भुने हुए ज़ीरे का पाउडर, ये बहुत ही ज़रूरी है इसमें। और ये डाल दिया है हमने नमक और इन्हें अच्छे से मिक्स कर देंगे। भुने हुए ज़ीरे के पाउडर इसमें डालने से रायते का टेस्ट बहुत ही अच्छा हो जाता है। और इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद फिर जितना गाढ़ा आपको रखना है उस हिसाब से इसमें पानी डाल लें। पतला रखना है तो ज़्यादा डाल लें, गाढ़ा रखना है तो कम पानी डालें। हमने ऐसा रखा है, ये देखिए बढ़िया सा रायता हमारा बनके रायता भी तैयार हो गया है। अब बिरयानी में हम थोड़ी सी हरी धनिया ऊपर से डाल देंगे, जिससे अच्छी सी खुशबू भी आएगी और ये देखने में भी अच्छी लगेगी। और ये खाना हमारा एकदम तैयार हो गया है। ये देखिए एकदम सभी तैयार बैठे हैं खाने के लिए। ये कोरमा भी तैयार है, सैलेड बना लिया है और रायता भी बन गया है। अब बाहर वाला खाना घर में खाना है तो घर की रोटियां तो चलती नहीं, तो हमने बनाई मंगाई हैं ये बाहर से शीरमाल।
ताकि बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा ही खाना सबको घर में खाने को मिले कि बाहर जाने को नहीं मिला है बच्चों को तो बच्चे उदास नहीं होने पाएँ। तो थोड़ी मेहनत ही कर लें तो बाहर वाला ही खाना घर में भी तैयार हो सकता है, किसी वजह से अगर बाहर नहीं जा सकते हैं। तो ये बिरयानी भी हमारी बिल्कुल तैयार है, अब इसे भी हम प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए बिरयानी हमारी बहुत ही बढ़िया एकदम खिली खिली बनी है, एक एक चावल एकदम अलग है। थोड़ा सा ऑयल डाल दें और थोड़ा सा नींबू डाल दें तो ऑयल डालने से चावल एकदम अलग अलग बनता है खुला खुला और नींबू डालने से चावल थोड़ा सा खिला खिला और लंबा हो जाता है। तो ये हमारा सब तैयार है। मीठे में हमने बनाया था ये सब खाना पीना हो गया है और मीठे में बनाया था ये शीर कोरमा। तो अब इसके इसको भी निकाल दिया है सबके लिए। और ये किचन की हालत आप देख लीजिए, पूरा किचन एकदम फैला पड़ा है और बर्तन देखिए ढेर लगा हुआ है। तो अब मुझे किचन भी साफ़ करना है, खाना पीना सबने खा लिया है, मीठे की तैयारी हो गई है, वो मैंने सर्व कर दिया है सबको। और अब मैंने अपना किचन साफ़ करना शुरू किया है। ये सारे बर्तनों को पहले धो लिया, बड़े छोटे सभी बर्तनों को धोया मैंने और उसके बाद में किचन की सफ़ाई की है। रात में अगर किचन क्लीन करके सोएँ तो सुबह बहुत ही आराम रहती है और बिल्कुल भी ये नहीं लगता कि कोई भी काम करने चलें तो पहले बर्तन धोने हैं और किचन फैला फैला बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। सुबह सुबह उठकर जब किचन में आए तो साफ साफ किचन में काम करने का मज़ा ही अलग होता है। तो ये थी मेरी आज की वीडियो जिसमें बाहर जाने का प्रोग्राम जब कैंसिल हुआ तो मैंने ठानी कि मुझे ही घर में कुछ अच्छा सा बनाना चाहिए ताकि बच्चे और सभी जो हैं वो ना हो, उदास ना हो कि बाहर जाने का प्रोग्राम था और घर में भी खाना हमें दाल ही चावल खाने को मिले। तो बहुत थक गई मैं, फिर किचन भी साफ़ किया। ये देखिए साफ़ सफाई अभी मेरी चल ही रही है। तो हम चाहें तो अपने घर में ही इस तरह अच्छा सा खाना बनाकर अपने जो है बाहर जाने के प्रोग्राम को कैंसिल अगर हो गया है तो उस तरीके से कर सकते हैं। और बिरयानी और कोरमा सभी बहुत अच्छा बना था, सभी को बहुत ही पसंद आया। और आप लोगों को अगर ये पसंद आई हो मेरी वीडियो तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। और मिलते हैं अगली वीडियो में, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।